कब्रई थाना शेत्र में लकडी के विवाद को लेकर दबंग महीला ने महीला की सांसे गाली गलोश वे मार पीट की मामले में पीडित महीला ने पुलिस सनियाय की गुहार लगाई है पतादे कि मामला कबरई थाना शेत्र के तमोरा गाओ का है जहां विमला पतनी यशुवन सिंग ने लिखत शुकायत में बताया कि उसकी जमीन तमोरा में है वहें अपने खेट से जलाओ लकडी लेकर घर आ रही थी तब ही गाओं की ही दबंग महिला नीलम ने रास्ता रोक कर उसके साथ गाली गलोच करते हुए जान से मारने की ध्याओं जिसके बाद पीडित महिला ने अपने वे अपने परिवार की जान का खत्रा बताते हुए सुरक्षव य कारवाई की मांग की है तो वहीं पुलिस ने लिखित शुकायत प्राप्त होने के बाद मामले में जाच परताल शुरू करती है गाह में खेती में रास्ते में हर जगह परिसान करती है तो बताले के लट आ जाती है तो मैं बच्ची के सहारा लेते हैं यह अर्दम आती है कल आई है सान को कल भी गाली को अच्छी है हाँ थाने में नहीं दिया थाने में नहीं दिया थाने में जमीन है मेरी जमीन है मेरी ज जाहिए है हमें एक बतलब अंटी है हमारी मतलब सोतेली है सघी है नहीं है वह बतलब हमें बार बार परेसान करती है थाने में तीन मैंना पहले मामला निपड़ चुका था लेकिन आज भी वही मामला जब हम लकडी उठाने गए तो उसने फिर से जगडा वगएरा खिया और जब कि हमारे पापा के नाम है एक शुक्यासी नंबर की हमारी समोरा गांटी है कि अगर ऐसे नहीं दोगे तो जबर जस्ती में दोगे ऐसे केस लगवाओंगी चाहे दस लाक रूपे लग जाए कल दरोगर जी गए उनके सामने मुझे बुरी-बुरी गाली दी दरोगर जी के सामने और कह रही है और लड़का कह रहा था कह रहा था ऐसे रही मानोंगी तो दंडी से तो मानोंगी बाद में लड़के ने गाली दी यस नाम है उसका यह नीलम नीलम मतलब जो हमारे मम्मी के नाम बाबा जी जमीन करवा गए है उसमें भी कब जा करना चाहती है मतलब क कि देती है कि देती है मैं विडो हूं सुनाई उसी क्यों होती है हमें तो यही लगता है तभी तो यह हमें परिसान किये कुछ कहते नहीं है आके